आज हम बात करने वाले हैं Facebook Page Se Whatsapp को डिस्कनेक्ट कैसे करें, यानी कि व्हाट्सएप को कैसे हटा सकते हैं आप अपने फेसबुक पेज से। तो इसके लिए फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करिए। फेसबुक को ओपन करने के बाद ऊपर राइट साइड में तीन लाइन का ऑप्शन मिलेगा, तीन लाइन पे क्लिक करिए। तीन लाइन पे क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा पेजेस, पेजेस पे क्लिक करिए। पेजेस पे क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आप अपने उस पेज पे क्लिक करिए जिस पेज को आप अपने व्हाट्सएप से डिस्कनेक्ट करेंगे। तो जैसे कि हम इस पेज को व्हाट्सएप से डिस्कनेक्ट करेंगे तो अपने पेज पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। अब उसके बाद ऊपर आपको मिलेगा राइट साइड में एक सेटिंग्स का ऑप्शन, इस पे क्लिक करिए। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करके आपको मिलेगा व्हाट्सएप का ऑप्शन, देख सकते हैं व्हाट्सएप ऑप्शन पे क्लिक करिए। व्हाट्सएप पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे सबसे नीचे आपको मिलेगा डिस्कनेक्ट अकाउंट का ऑप्शन। डिस्कनेक्ट अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। यहाँ पर फिर से are you sure you want to disconnect WhatsApp, तो डिस्कनेक्ट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर कोई रीज़न सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। थोड़ा सा वेट करेंगे और आप देख सकते हैं आपका व्हाट्सएप आपके फेसबुक पेज से हट जाएगा। तो इस तरह से Facebook Page Se Whatsapp को डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।